शिवाजी बस्ती के राजजेंदर कलोनी द्वारा अक्षत कलश यात्रा को संपोर्ण कलोनी में ब्रहमन करवाया गया राजजगर नगर के मध्य स्थित गुरू राजजेंदर कलोनी के श्री राजराजेश्वर महादेव मंदिर से अयोध्या से आये पुजित अक्षत कलश की शोभा यात्रा निकाली गई शोभा यात्रा का प्रारंब बैंड और ढोल के द्वारा रजेंदर कलोनी स्थित शिरी राजा राजेश्वर महादेव मंदिर से प्रारंब हुआ इस यात्रा में आकर्शन का केंद्र नन्य बच्चो द्वारा, राम दर्वार का स्वांग रहा, जिसमें बच्चों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया शोभा यात्रा में संपूर्ण शिवाजी बस्ती के महले, जिसमें राजिंदर कलोनी, नर्तोडी वैभव कलोनी, श्रीराम कलोनी और साकेत नगर के समानिय बंधू गण उपस्ति थे शोभा यात्रा में अपने अपने मुहले के अक्षत कलश साथ में ले जाकर अपने अपने मुहले के मंदिरों में विराजित किये और महा आर्थी कर प्रसादी का वितरन किया गया शोबा यात्रा संपूर्ण राजेंदर कलोनी से होती हुई पुना मंदिर प्रांगन में पहुची जगा जगा पर शोबा यात्रा का समान तथा अक्षत कलश का पूजन किया गया मात्र शक्ति द्वारा ढोल की थाप पर गरबा भी किया गया पारंपरिक वेश-बुशा में निकाली गई शोभायात्रा ने संस्करिती का भी परिचे दिया भगवान भूले शंकर का शीरी राम अव्तार में मनमोहक श्रिंगार किया गया शोबा यात्रा के सम्मापन के बाद भगवान शिरी राम तथा राज राजेश्वर महादेव जी की आरती की गई, कलोनी के भक्तगणों द्वारा शिरी राम प्रस्तुती तथा राम धुन का उच्चारण किया गया, महा आरती के पश्चात महापरसादी का वितरण किया गया कार्यक्रम में सहयोग समस्त गुरू राजिंदर कलोनी के भक्तगणों का रहा